सासाराम हिंसा में हाल ही में बीजेपी के पूर्वविध हाएक जवाहर प्रसाद के गिरफतारी हुई है आपको बता दें कि गिरफतारी जवाहर प्रसाद के घर से हुई इसको लेकर राचनीती भी तेज हो गई है विपक्षी पार्टियों के साथ साथ बीजेपी की प्रतिक बिलाने इनका काम है राम नौमी नाम का है और जादा उसमें टार्गेटेड मुसल्मान और मुसल्मान की संपती को नस्ट करने और एक दूसरे के भाईचारे को खत्म करने का इनका प्लान पूरे देश में चल रहा है बिहार का भी उसी में चला गया सासाराम और बेवुसराय में यह जो बिहार सरीप में हुआ है बिहार सरीप में बेगु सराय के नौजवान आये थे जो बीजेपी के बजरंग दल के थे यहां भी वैसी आले पकराया अरिस्ट होगा सरकार काम कर रही है उन्होंने सरकार ने कहा था कि जो भी इसमें हिंसा में भाग लिए है और उसको निशी तुल से हम पकरें बेगु सराय के एक सो नौजवान आये थे वहां इंसा फैलाने के लिए और हिंदू मुसल्मान करने के लिए और यहां भी इसी तरह की घटना क्योंकि बगल में उतर प्रदेश है कहीं न कहीं वो टार्गेटेटिक हुआ और वही जो जिला में इस को सोह समा से आते हैं और वो जिलूस में शामिल थे जिस जिलूस में रामभक्तों पर पत्तरा हुआ क्या रामभक्तों ने अपने जूस पर खुद पत्तरा हुआ क्सित उट्टेश है। पर पत्थर एकथा कर रखा था कौन लोग ते जिन्होंने राम भक्तों पर पत्थर फेएखा踏 कोन लोग ते जिनके घरों में बंवे yen 물리 ही क्योंत हुआ तो उनको घ्रफतार करने के बजार जो लोग शानती व्यवस्था में लगे pointer थे उनको अपने गिरफतार कर लिए एक मेहने के बाद जिनका ना तो एफ आयार में नाम था ना कहीं दंगा भड़काने में जिनकी कोई भूमिका थी कि वह इसलिए अपने गिरफतार किया है ताकि कल यह प्रचार कर सकें कि देखिए बीजेपी की साजिस्ती बिहार को दंगों की आग परी कि गयाँ झाल झाल